तबीका स्वागत है और देखें आप सभी के सामने मैंने इस जगा बैंक निप्टी का चार्ड उपन किया है जैसे कि हमने कल भी बात किया था कि मार्केट में एक गिरावट आ सकती है 400 से 500 पॉइंटों के आसवास और उपर के लेवल से आपने देखा कि काफी अच्छी गिरावट आपको देखने को बली अब बात करते हैं कि मार्केट में कल कैसी उपनिंग आपको देखने को मिल सकती है कहां पर बाइंग या कहां पर सेलिंग करना चाहिए उसके पीचे का क्य अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि मार्केट ने देखिए जो ऊपर की साइट हाई मारता इस जगह 35,000-540 के समतिंग का उच जगह से अगर आप देखोगे तो मार्केट में continue गिरावट आपको देखने को बली ऐसा हो क्यों रहा है जैकि मैंने आपको ए पिडाई से और मार्केट इसी रजिस्टेंस से नीचे की साइट आता हूँ दिखाई दे रहा है अब देखिए इसमें केंडिल कैसे बना है अभी तक अगर आप देखो तो इसके अंदर कितनी केंडिल वनी है फर्स नंबर की केंडिल आपको जे देखने को बलती है फिर आरो केंडिल ने काम कैसे किया था अगर हम बात करें तो यहां पर वहां देखिए जो बॉडि दिखाई दे रही उसके बात फिर जो बनते हुँ दिखाई थी फल्स डेल में इसकी ओपनिंग और उसका हाई अपका सेम ता तिक है पर के आपका जह उपनिग और ही तो ठीक ठीक है इसने क्रोच भी ता लेकिन उसके बद Marqis के आशफर दिखे इस जगह क्या दिया था फिर उसके बाद आपका दो Revelation और बनाता जो कि आपका तो से मैं आपको समझाना चांजा केंडिल आपको सेम है ऐसा क्यूंकि मार्ट में अगर आप देखो गे तो सभी जो आपको बनते हुए दिखाई दिया मार्केट में है वो कई ना कई एक बैरिस पॉइंट इस जगह कैलकुलेट करके दे रही थी क्योंकि मार्केट ऊपर की साइड जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि मार्केट ऊपर की साइड आपका 35,370 को पार नहीं कर पा रहा था यानि कोई न बड़ा केंडेल बनते हुए दिखाई दिता है और आज के दिन देखिए एक चीज और बनते हुए दिखाई दि कि मार्केट ने अपने साइकलोजी लेवल को क्रोस किया जो कि आपका 35,000 का साइकलोजी लेवल था और मार्केट ने इस जगह को दिखाई देगा कि 34,1877 का कि लोजिंग दिया है जो कि हमारे टार्गेट और टार्गेट भी इस जगह हिट होते हुए दिखाई दिए अब यहाँ पर देखें दो चीज़ा और समझ में आना चाहिए कि आपका जब केंडिल जो है वह कंटीन्यू सेलिंग इस जगह दिखाई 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 जिए इस जगह निपटी, बैंक, निपटी, श्टॉक के अपडेट आप सभी को दिये जाते हैं और साथी साथ बिलकुल फिरी है कोई भी आपको पे करने की जवबत नहीं है लिंक आपको वीडियो के डिक्स्क्रिशन में दिया गया है बिलकुल फिरी है अगर आपको जो के decision में दिए गए हैं देखिए जगा 5 मिट का चार्ट आपको दिखाई दे रहा है 5 मिट के चार्ट पर देखिए दो चीजे में आपकी clear इस जगा करना चाहूंगा कि अभी तक मार्केट में किस तरीके के pattern इस जगा बनते हूँ दिखाई दिया मार्केट में एक gap के साथ opening देखने को मला जब पूरा मार्केट में उपर के level पर selling आना था और पिलास अगर आप देखो तो इसमें एक gap भी बनता हूँ दिखाई दिया इसमें देखिए दो चीजे आपको दिखाई दे रही है कि एक तो मार्केट एज जगा क्या करते हूँ दिखाई दे रहा मार्केट डारेट नहीं आया देख इस जगह फिल से पी बाइंग करके चल सकते हैं क्योंकि देखिए चो अभी तक मेरा उपर से सेलिंग का टार्गेट था वो इस जगह हजार पॉंटों का सेलिंग का टार्गेट था ठीक है लेकिन उसमें से अभी कितना सेलिंग आपका हुआ है इस जगह 400-400 पॉंट के है 37,750 के नीचे अगर जाता है तो इसके नीचे हम जाने पर मार्केश जाने ओपर की सायट ओपनिंग लेकिन नीचे की सायट की देना चाहिए माइन में किलोजिंग देना चाहिए तो इस जगह हम पीए बाइंग करके चल सकते हैं यह थिर हमारा टार्गट क्या होगा तो टार्गेट की हम बात करते हैं देहें पहले टार्گेट तो आपका बिलकुल बंद में होगा जो कि 34000 700 का देखने को भी इती है वह और अगर लाज्ट टार्गेट की बात के तो थे आपका Saikoloji लेवल के पास आजागा 34500 के something यानि उपर की लेवल से भी अभी हमको जो इस जगा गिरावट दिखाई देती है वो इस जगा 300 पॉंटों की आपको दिखाई देती है और इस पॉंट में आपको 300 पॉंट इस जगा कम्पिलेट हो जाएंगे देखिए आज का वीडियो का लाइक है महरकते हैं हम 2000 लाइकों का तो मुझे उमित है क कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे अब मैंने आप सभी के सामने इस जिगा option chain उपन किया जो कि आपको देखने को मिलेगा कल का option chain है यानि 14 जुलाई का option chain है अब इस जिगा option chain पर मैं आपको bank nifty के option chain पर मैं कुछ बात करना चाहूंगा यह data जो मैंने उपन किया है इस data को पढ़ेने का जो तरीका होता है वो सबका अलग-अलग होता है लेकिन मैं इसको जो data को पढ़ता हूं वो कहीं ने कहीं इस तरीके से पढ़ता हूं कि market में मुझे loss कम चाहिए profit जादा चाहिए अब इसमें अगर आप देखो तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है क यहाँ पर 10 लाग 32,000 की समतिंगा आपको जगा OI दिखाई दे रहा है जो कि put के site का है ठीक है लेकिन इसी जगा अगर हम बात करें call के site का तो call के site का क्यों दिखाई दे रहा है OI आपको ज़्यादा इसके बारे में उन्हें आपको कल भी बताया था कि जब market नीचे की site आत यह आपने इस जगह 200 पर बाइंग किया तो 180 पर और बाइंग करते हो फिर 160 पर और बाइंग करते हो फिर इस जगह 140 पर और बाइंग करोगे फिर इस जगह आपका और नीचे आगा तो 120 पर और बाइंग करोगे तो इस तरीकी से आपने बाइंग किया है average किया है ठीक है ले तो देखे आपका साइकलोजी लेवल है जो अज के दिन ब्रेख हो चुका है ठीक है अब मार्किट अगर इस जगह देखे नीचे की साइट आपका है जो ए जगह देखे चौतिस हजाद सासो पचास इसके नीचे जाता है तो आपको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है ठीक है मार्किन में अगर हम बात के ठीक है अपका बहुत हँपर की साइट पस wonderful जो क commentary ऐसे का नीचे實 देखने को मिलता है आपका दोसर देखने को मिलता है 2500 के संतिंग देखने को मिलता है तो इस जगह लोग फसे हुए हैं क्योंकि market आप gap के साथ open हुआ तो उनको stop loss लगाने की जगह ही नहीं मिली और उन्होंने एक जगह average किया है एक जगह हम एक और चीज को हम समझ लेते हैं कि अगर market में कल के दिन आपको तेजी देखने को मिले ठीक है market आपका तेजी के साथ open हो गया तो वह कौन सा level हो सकता है जिस पर हम sailing कर सकते हैं ठीक है तो उस level के लिए देखिए मैं आपको दिखा देता हूं कि एक level मुझे काफी अच्छे दिखाई देता है जो कि 35,200 35,200 मुझे काफी अच्छे level दिखाई दे रहा है और आपको याद होगा कि अब मैं level में नीचे कमी करते जा रहा हूं ठीक है पहले हमारा जो sailing का point होता था वह जगा क्या होता था 35,500 का हमारा होता था ठीक है फिर उसके वाद हमने जो sailing का point लिया था वह जगा 35,400 लिया था फिर अभी हमने आज के दिन जो हमने लिया था वह 35,300 लिया था और अब हम ले रहे हैं इसमें 35,200 ऐसा क्यों क्यों क्योंकि market आपका नीचे की साइच जाता हुआ दिखाई दे रहा ठीक है तो अगर नीचे आ रहा है तो हमको sailing भी ऊपर के point से करना पड़ेगा तो अगर लेवल पर sailing कर सकते हैं अब अब यह कैसे काम करता है आपको समझना चाहिए इस जगह देखे मार्केट ने आपको लेवल बताई दिया तो इस तरीके से अगर आता है नीचे की साइट तो हम इसमें क्या कर सकते हैं पूट बाइं कर सकते हैं अगर हमको मार्केट 35,200 के समतिंग मिलता है तो इस जगह हम पूट बाइं करके चल सकते हैं बस थोड़ा मारकेट आपका मिलता है तो पहला तरगेट होगा आपका 35,000 का है दूसर तरगेट होगा प्हला बड़ा तरगेट होगा जो की अगर हम बात के तो अभी करन पिराइस इसका आपको देखने को बेगा 34,850 का जै आपका 3 target market में देखने को मिलेंगे उपर की level पे अगर market मिलता है तो कि हम market में buying कैसे कर सकते हैं इसको अपन समझते हैं कि वही market में buying कैसे कर सकते हैं जह important चीज हो जाती है ठीक है तो वो भी मैं आपको बताऊओंगा तो उससे पहले मैं आपको वताना चाहूँआ है कि हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अगर आपको हमारे पेट गूरूप में जोइन होना है तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजे एंजल, जरूदा, अपिश्टो, के ले सुलू, आई आई एफिल क साथ और हमारे पेट गूरूप में जोइन हो जाएगे, जिसमें आपको ओल्लाइन क्लास दिया जाएगा, निप्टी और बेंग निप्टी के अपडेट दिया जाएगे, अब चले बात करते हैं कि मार्केट अगर नीची के साइट आपको मिलता है, तो वो कौन सा लेवल हो इस में इस कंडिशन को काफी अच्छी से समझे ना, ठीक है, हम 34,400 पे CE बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है, इस जिगर हम CE बाइंग करके चल सकते हैं, अगर मार्केट आपका 400 पॉइंट और माइनस होता है तो, यानि करेंट पिराइस से आपका, करेंट पिराइस किया है इस से आपका थोड़ा और माइनस होता है, तो इस पिराइस पे हम बाइंग करके चल सकते हैं, ठीकिन कंडिशन इसमें बहुत इंपॉर्टन है कि मार्केट में जो केंडिल बनेगा, ओपनिंग नीचे, ठीक है, किलोजिंग उपर ही होना चाहिए, इसके नीचे नीचे नही जाना चाहिए, मैं बार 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 बता रहा हूं, इसके नीचे बिलकुल नहीं जाना चाहिए, तो हम क्या करके चल सकते हैं, ठीक है, फिर हमारा टार्डगेट क्या होगा, तो पहले टार्डगेट की हम बात करते हैं, पहला जो टार्डगेट हमको देखने को मिलेगा, वह target आपका 24,500 का देखने को बलेगा, दूसरे target की अगर हम बात कांए तो 34,000 का देखने को बलेगा, और last target की अगर हम बात कांए तो 34,000 700 का देखने को बलेगा जे आपके 3 target होंगे, अगर market आपको नीची की site मिलता है तो, बाकि हमें ने अच्छे लगी तो